नमस्कार, मैं बुशरा, स्वागत है आप सभी का local news 24 में। बिहार के समस्तीपुर और बक्सर जिले के क्षेत्र में बड़े पैमाने पर पेट्रोलियम पदार्थ मिलने का संकेत मिला है। गंगा बेसिन में तेल का पर्याप्त भंडार होने का अनुमान है। केंद्र की तरफ से प्रस्ताव भेजे जाने के बाद बिहार सरकार ने ओएनजीसी को खोज की इजाजत दे दी है। काराकाट प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत चौगड़ी कला गांव में परम पूज्य देवी दयाल जी के सानिध्य में श्रीमद् भगवत कथा ज्ञान यज्ञ का कार्यक्रम अपने निर्धारित लक्ष्य के अनुरूप बड़े ही धार्मिक श्रद्धा और भक्तिभाव के साथ संपन्न हो रहा है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने आज उत्तर बिहार को राजधानी पटना से जोड़ने वाले महात्मा गांधी सेतु के पूर्वी लेन का लोकार्पण किए। साथ में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी रहे मौजूद। झारखंड स्थित पलामू प्रवास पर गए लालू प्रसाद यादव के कमरे में पंखे में लगी आग, कमरे में नहीं थे लालू प्रसाद। जनता दल यूनाइटेड ने विधान परिषद के लिए अपने दोनों उम्मीदवारों के नाम की आधिकारिक घोषणा कर दी है। अफाक अहमद और रविंद्र सिंह के उम्मीदवार बनाए जाने की जानकारी जेडीयू सूत्रों के हवाले से दी थी और अब इन्हीं दोनों के नाम पर पार्टी ने आधिकारिक घोषणा की है। बिहार में पुलिस मुख्यालय ने जारी किया रिपोर्ट, जिसमें शराब पकड़ने में सारण तो शराबियों की गिरफ्तारी में टॉप पर रहा पटना। नगर परिषद नोखा के वार्डों के नाम बदलने से मतदाता रहे परेशान। नोखा प्रखंड के नवपदस्थापित बीईओ राजकिशोर यादव ने मंगलवार को बीआरसी पहुंचकर पदभार ग्रहण किया। डेहरी प्रखंड क्षेत्र का भरकुड़िया गांव में अमृत सवेरा पोखर का किया गया शुभारंभ। आपको बता दें, गोरिल्ला पहाड़ के समीप पोखरा का निर्माण किया जा रहा है। नोखा प्रखंड मुख्यालय स्थित कृषि भवन में आपूर्ति विभाग का कार्यालय अवस्थित है। आपूर्ति कार्यालय दोपहर के दो बजे तक बंद रहा, जिससे आपूर्ति कार्यालय में कार्य करवाने पहुंचे दर्जनों व्यक्तियों को काफी देर इंतजार करने के बाद वापस लौटना पड़ा। tilouthu प्रखंड क्षेत्र के चरकप गांव में मां काली मंदिर के पुनर्निर्माण उपरांत मां काली प्राण प्रतिष्ठा हेतु मंगलवार को भव्य कलश यात्रा निकाली गई।